मेरे इस चैनल share knowledge Pune में आपका स्वागत है। नमस्कार। हर बार की तरह इस बार भी एक ऐसा शेयर लेके आया हूँ जो कि आने वाले समय में आपको अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है। मात्र एक सौ चवालीस रुपये पचास पैसे का ये शेयर है। इस शेयर का बावन वीक हाई देखते हैं। बावन वीक हाई एक सौ उन्नासी रुपये के आसपास का है। वहीं बावन वीक लो एक सौ नौ रुपये के आसपास का है। आज के दिन कितनी क्वांटिटी उठाई गई इस शेयर की देखते हैं। गाइस, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्यारह लाख बासठ हज़ार सैंतीस क्वांटिटी उठाई गई है, जो कि इकसठ परसेंट के आसपास है। कंपनी इन्फॉर्मेशन में जाके कुछ डिटेल देख लेते हैं। गाइस, तो आप देख सकते हैं कंपनी ने पिछले क्वार्टर में जहां बारह हज़ार तीन सौ छियालीस लाख का शानदार प्रॉफिट बुक किया है, वहीं इस क्वार्टर में कंपनी ने चौदह हज़ार नौ सौ पिचासी लाख का प्रॉफिट बुक किया है। यानी कंपनी ने पिछले क्वार्टर की अपेक्षा इस क्वार्टर अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किया है। कंपनी दोनों ही स्टॉक एक्सचेंज पे काम करती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे इस कंपनी का जो मार्केट कैपिटल है वो ग्यारह हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़ का शानदार मार्केट कैपिटल है। करंट मार्केट प्राइस एक सौ चवालीस रुपये के आसपास है। बावन वीक हाई एक सौ उन्नासी रुपये, वहीं बावन वीक लो एक सौ नौ रुपये के आसपास का है। कंपनी 4.58% के आसपास का डिविडेंड देती है और कंपनी के पास 831 करोड़ के आसपास का डेट भी है। और कंपनी का जो फेस वैल्यू है वो दो रुपये का है, यानी इन फ्यूचर ये कंपनी स्प्लिट हो सकती है। एक साल का चार्ट देखिए तो आप देख सकते हैं काफ़ी गिरावट हो चुकी थी इस शेयर में, अभी एक मोमेंटम आया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। गाइस, इस कंपनी का हम क्वार्टरली प्रॉफिट देखते हैं तो आप देख सकते हैं हर एक क्वार्टर में कंपनी ने काफ़ी शानदार प्रॉफिट बुक किया है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और ये अपने प्रॉफिट को इंक्रीज करते हुए आ रहा है, तो ये भी किसी भी कंपनी के लिए एक पॉजिटिव साइन होता है। इसके बाद इस कंपनी का ईयरली प्रॉफिट देखते हैं। गाइस, तो आप देख सकते हैं इस साल कंपनी ने 1280 करोड़ का शानदार प्रॉफिट बुक किया है, वहीं पिछले साल सात सौ अट्ठावन करोड़। इसी तरह कंपनी ने हर एक साल में काफ़ी शानदार प्रॉफिट बुक किया है और अपने ये प्रॉफिट को इंक्रीज करते हुए आ रहा है। इसके बाद इस कंपनी का रिजर्व देख लेते हैं। गाइस, तो आप देख सकते हैं कंपनी के पास पाँच हज़ार छः सौ उनतीस करोड़ का शानदार रिजर्व है, वहीं बोरोइंग आठ सौ इकतीस करोड़ के आसपास की बोरोइंग भी है। शेयर होल्डिंग पैटर्न हम देख चुके हैं, प्रमोटर हिस्सा यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एफ I S और डी I S काफ़ी मात्रा में इन्वॉल्व है, वहीं पब्लिक के पास 44% के आसपास पब्लिक का हिस्सा है। कंपनी का वन डे का चार्ट देखिए, फाइव डेज का चार्ट देखिए, one month, six month, Y T D और इसका मैक्सिमम चार्ट देखिए। जी हाँ, इस शेयर में ग्रोथ है, इस कंपनी का फंडामेंटल बहुत स्ट्रांग है। जी हाँ, इस कंपनी का नाम है रेडिंगटन इंडिया लिमिटेड। जी हाँ, मात्र एक सौ चवालीस रुपये पचास पैसे का ये शेयर है।
गाइस अभी मैं आपको कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर लेके आया हूँ, तो आप देख सकते हैं ये कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट है। जी हाँ, ये मल्टीपल सेक्टर में काम करती है। Redington provide end to end supply chain solution for all category information technology, telecom, lifestyle, health care and solar product. तो आप देख सकते हैं ये एक मल्टीपल सेक्टर में कंपनी काम करती है। अगर आप भी इस कंपनी के बारे में थोड़ा डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप भी इसकी ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आके देख सकते हैं, आप यहाँ से थोड़ी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको रेडिंगटन इंडिया लिमिटेड के कैंडल चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके आया हूँ और मैंने यहाँ पे वन डे का एक टाइम फ्रेम लगाया, आप देख सकते हैं यहाँ पे। और इस वन डे के टाइम फ्रेम में आप देख पाएंगे कि सुपर ट्रेंड एक्टिवेट हो चुका है और शेयर ऊपर की तरफ मूव करने लगा है। गाइस इसके बाद मैं यहाँ पे वन वीक का एक टाइम फ्रेम लगाऊंगा, तो आप देखेंगे इस वन वीक के टाइम फ्रेम में भी सुपर ट्रेंड एक्टिवेट हो चुका है और शेयर ऊपर की तरफ मूव करने लगा है। गाइस इसके बाद मैं यहाँ पे वन मंथ का एक टाइम फ्रेम लगाऊंगा, तो आप देखेंगे इस वन मंथ के टाइम फ्रेम में अभी सुपर ट्रेंड एक्टिवेट हुआ नहीं है, होने वाला है। जैसे ही ये अपना लेवल एक सौ उनसठ रुपये को क्रॉस कर देता है तो आप इसमें एंट्री ले सकते हैं। गाइस सुपर ट्रेंड क्या होता है? सुपर ट्रेंड एक बाइंग इंडिकेटर होता है। जब भी, भी आप किसी भी शेयर में एंट्री लेते हैं तो ये शेयर को बाय करने के सिग्नल देता है। सुपर ट्रेंड किस तरह से अप्लाई करते हैं आप अपने कैंडल चार्ट पैटर्न के ऊपर, तो वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। मैंने यहाँ पे दो इंडिकेटर लगा के रखे हैं, आरएसआई और सुपर ट्रेंड। सुपर ट्रेंड की सेटिंग देख लीजिएगा। पीरियड को आपको रखना होगा टेन, मल्टीप्लाई को आपको रखना है वन पॉइंट फाइव, अप ट्रेंड का कलर मैंने ग्रीन दे रखा है, डाउन ट्रेंड का कलर मैंने रेड दे रखा है। डन। गाइस इस तरह से सेटिंग आप अपने कैंडल चार्ट पैटर्न के ऊपर कर लीजिएगा, जिससे कि जब भी, भी आप किसी भी शेयर में एंट्री लेते हैं तो ये शेयर को बाय करने की सिग्नल देता है। गाइस अभी मैं आपको टिकर टैप की वेबसाइट के ऊपर लेके आया हूँ। मैं टिकर टैप की वेबसाइट के ऊपर इसलिए लेके आता हूँ, यहाँ पे कम्युनिटी सेंटीमेंट मिल जाते हैं, लोगों का एक ओपिनियन जान लेते हैं शेयर के बारे में। जब भी, भी आप किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप भी एक बार कम्युनिटी सेंटीमेंट जरूर देखें, जिससे कि आपको भी एक आइडिया हो जाए कि जो शेयर आप बाय करने जा रहे हैं उसके बारे में लोगों का क्या ओपिनियन है, कितने परसेंट लोग उस शेयर को बाय करने के लिए अपनी राय दे रहे हैं। गाइस तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फोरकास्ट एंड रेटिंग, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट रेटिंग मिली है इस शेयर को, यानी हंड्रेड परसेंट लोग इस शेयर को बाय करने के लिए अपनी राय दे रहे हैं। जी हाँ, कहीं ना कहीं इन लोगों को भी ऐसा लग रहा है कि ये शेयर आने वाले समय में अच्छे खासे रिटर्न दे सकता है, तो ये भी किसी भी कंपनी के लिए एक पॉजिटिव साइन बन जाते हैं। गाइस अगर आपको ये शेयर अच्छा लगता है रेडिंगटन इंडिया लिमिटेड का, जो कि मात्र एक सौ चवालीस रुपये सत्तर पैसे का है, तो आप भी इसे अपने वॉच लिस्ट में ऐड करके रख सकते हैं। गाइस जब भी, भी आप किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप उस कंपनी का फंडामेंटल जरूर देखें। अगर किसी कंपनी का फंडामेंटल स्ट्रांग है तो वो कंपनी आगे जाके अच्छे खासे रिटर्न दे सकती है। वैसे भी ये कंपनी मल्टीपल सेक्टर में काम करती है तो फ्यूचर में इसकी ग्रोथ की संभावना काफ़ी बन जाती है। गाइस अगर आप किसी भी शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप भी उस पर थोड़ी स्टडी जरूर कीजिएगा, उसके बाद ही आप इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। गाइस अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आने वाले इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक ईजिली पहुंच जाएं, क्योंकि मेरे इस चैनल पे हमेशा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर ही सजेस्ट किए जाते हैं। और बेल आइकन बटन दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आने वाले नोटिफिकेशन आप तक ईजिली पहुंच जाए। Thank you guys.